पहली बार यार मैं इतनी देर तक ट्रेन के अंदर बंद रहा हूँ। आज की जर्नी हम करने वाले हैं India,s first private train. पर कोई स्पेशल ट्रेन की जर्नी आपके लिए लेके आई जाए। साहब की सीटी बज चुकी है, ऑटोमेटिक डोर हो चुके हैं बंद। यानी आज का हमारा इवनिंग स्नैक्स और कोच का एसी बंद हो गया तो पैसेंजर काफ़ी हल्ला काट रहे हैं। जय हिंद दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है शशांक और मैं स्वागत करता हूं आपका एक नई train Journey में। आज की जर्नी हम करने वाले हैं India's first private train IRCTC Lucknow New Delhi Tejas Express, जिसका ट्रेन नंबर है 82504, जो नई दिल्ली से लखनऊ के बीच चलती है। और नई दिल्ली से इसका डिपार्ट होने का टाइम है शाम को 3:45। करंटली इस समय मैं प्लेटफॉर्म नंबर 8 पर खड़ा हूँ और पीछे लगी हुई है हमारी ट्रेन। और भाई एक बहुत ही स्पेशल जर्नी है, एक स्पेशल दिन पे, क्योंकि आज है 13 जुलाई, कल है 14 जुलाई और कल है आपके भाई का बर्थडे। तो सोचा बर्थडे पर कोई स्पेशल ट्रेन की जर्नी आपके लिए लेके आई जाए और फाइनली आज आपके लिए आई है इंडिया की पहली private train की जर्नी। तो अभी डोर वगैरह सारे क्लोज हैं, तो इंतजार कर रहा हूँ कब डोर खोलेंगे, कब हम इस ट्रेन में बोर्ड करेंगे। तो अब तक अगर वीडियो देखना शुरू कर दिया है तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और डिजिटली मेरे साथ ट्रैवल कीजिए इंडिया की पहली private train. और फाइनली लोकोमोटिव लगने के लिए आ गया है भाई हमारी ट्रेन में और आज नई दिल्ली से लखनऊ तक हमारी tejas express को लेके जाएगा the king of Indian railway WAP7। दोस्तों आज IRCTC tejas express में हमारी जर्नी होने वाली है। चेयर कार में कोच है C1, seat number है 15। डिपार्चर से करीब 30 मिनट पहले भाई हमारे डोर ओपन हो गए हैं, तो चलिए करते हैं ट्रेन को बोर्ड। और जैसे ही भाई आप बोर्ड करेंगे, ये देखिए अब साफ सफाई देखिए यार, क्या ज़बरदस्त। अब private train है तो कुछ तो फ़ायदा है। और एक चीज़ और है, इसका ये ऑटोमेटिक डोर है। मुंबई तेजस का ऑटोमेटिक डोर नहीं था, उसको हमें हाथ से खोलना पड़ता था। बाकी भाई जैसे ही आप अंदर एंट्री करेंगे, ये देखिए, वाह क्या ज़बरदस्त। और आज की हमारी सीट है 15 विंडो साइड। बाकी भाई सीट पर पहले से ही आपको न्यूज़पेपर मिल जाएगा, इंग्लिश पेपर है ये। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा इस tejas express का इंटीरियर दिखा देता हूँ। ये देखिए भाई लेग स्पेस देखिए कितना ज़्यादा अच्छा है। बाकी यहाँ पर आपको एक टेबल मिलेगी जो आपका स्नैक्स वगैरह सर्व होगा, इस पर आप कर सकते हैं, अपना कुछ ऑफिशियल वर्क भी कर सकते हैं। और इसकी एक जो स्पेशलिटी है वो है इसकी विंडो। ये यहाँ से आप इसको प्रेस करेंगे तो ये देखिए बंद हो गया, नीचे प्रेस करेंगे तो ये देखिए खुल गया। और यहाँ पर रीडिंग लाइट काम कर रही है, ऊपर आप अपना लगेज रख सकते हैं। बाकी इंटीरियर तो सेम जैसा मुंबई अहमदाबाद tejas express का था वैसा ही है, लेकिन इसमें <laughs> एक चीज़ और अलग है। ये जो आपको सामने एक डिस्प्ले बोर्ड दिख रहा होगा उस ट्रेन का ख़राब था, लेकिन इस डिस्प्ले बोर्ड पर हमारी ट्रेन कितनी स्पीड में चल रही है वो आपको शो होगा, नेक्स्ट स्टॉप कौन सा है वो शो होगा, और जो स्टेशन हम स्किप करने वाले होंगे उसके बारे में आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी जाएगी। इस बीच हमारी ट्रेन के सिर्फ 2 हॉल्ट होने वाले हैं, पहला गाजियाबाद, उसके बाद दूसरा कानपुर सेंट्रल। और ये लीजिए भाई हमारे छोटे से को पैसेंजर <laughs> आजकल छोटे छोटे को पैसेंजर बहुत मिल रहे हैं और ये हमको बाय करने आए हैं। Bye
train में जाओ चाचू,
bye.
Bye करो चाचू।
बाय। तो भाई शार्प 3:40 पर देख लीजिए डिपार्चर हो गया है और ऑटोमेटिक डोर है। ये लो भाई बंद। और आज का हमारा डिपार्चर भी हम नई दिल्ली से हमको अंदर से लेना पड़ रहा है। दिल्ली से निकले हुए अभी हमें ऑलमोस्ट 5 मिनट हुए हैं और हमें पानी की बॉटल सर्व कर दी गई है रेल नीर की 1 लीटर की। एक बॉटल मिली है, एक मिला है भाई ग्लास IRCTC का। और ये इसकी एक चीज़ अच्छी लगी है, देखिए भाई पूरा सील पैक है। दिल्ली से चलने के बाद हम पहुंच चुके हैं हमारे पहले हॉल्ट गाजियाबाद। और भाई 2 मिनट का हॉल्ट है तो बाहर निकलना सही है नहीं, सीटी हो चुकी है। और अंकल जी ने भी मना कर दिया था बाहर मत जाओ क्योंकि ऑटोमेटिक डोर है और एक बार डोर बंद हो गए तो फिर भाई जर्नी हो चुकी। अब गाजियाबाद से चलने के बाद अब नॉन स्टॉप 416 किलोमीटर का हमारा रन होने वाला है कानपुर सेंट्रल तक। और ये देखिए भाई ऑटोमेटिक डोर क्लोज। गाजियाबाद से ट्रेन निकलने के बाद भाई इवनिंग स्नैक्स सर्व किया जा रहा है और ये है आज का हमारा इवनिंग स्नैक्स। इवनिंग स्नैक्स में एक हमें मिला है एप्पल जूस, इसमें है I think samosa, गरम है, एक मिक्सचर लाइट मिला है हल्दीराम का और एक ब्रिटानिया केक मिला है। इसके साथ यहाँ पर एक मिला है केचप। बाकी सब तो रेडीमेड है। तो चलिए समोसे का टेस्ट करते हैं। तो एक समोसा है जो बना हुआ है, बाकी सब तो रेडीमेड है, तो उसका टेस्ट करता हूँ। ठंडा है पूरा यार, 10 आउट ऑफ 5। और ये ऐसा लग रहा है फ्रेश भी नहीं है। मैं अभी स्नैक्स के बाद अब बारी है चाय या कॉफ़ी की। ऑप्शनल है, आप चाय लेना चाहें चाय ले सकते हैं, कॉफ़ी लेना चाहें कॉफ़ी ले सकते हैं। क्रीमर एक एक्स्ट्रा दे दीजिए। तो ग्लास आ चुका है भाई, कॉफ़ी लिया मैंने और क्रीमर यार मैंने एक एक्स्ट्रा ले लिया है। तो यस फाइनली कॉफ़ी हमारी रेडी हो गई और टेस्ट करते हैं इसका।
टेस्ट ठीक ठाक है यार, पीने लायक है। ट्रेन में आप इतना एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ओवरऑल गुड। तो चलिए अब मैं आपको इस ट्रेन का थोड़ा सा इंटीरियर दिखा देता हूँ। और जैसे ही आप अंदर एंट्री करेंगे, ये देखिए सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे आपको दो मिल जाएंगे कैमरे। बाकी यहाँ पर जो हमें पानी सर्व हुआ था वो उसकी बोतल रखी गई। और इसकी एक चीज़ और देखिए भाई, प्राइवेटाइजेशन का पूरा यहाँ पर प्रचार किया जा रहा है। देखिए इसकी जो पैकिंग है वो भी अलग है। यहाँ पर आपको एक डस्टबिन मिल जाएगा, फायर एक्सटिंग्विशर रखा गया है। और भाई साफ सफाई हर थोड़ी थोड़ी देर बाद भैया कर रहे हैं वॉशरूम की साफ सफाई। और भैया आपको लगातार साफ सफाई करते जा रहे हैं। यहाँ पर आपको डस्टबिन मिल जाएगा। और ये आज का कोच था हमारा C1। ये हमारा पेंट्री एरिया जहाँ से हमें स्नैक्स सर्व हुआ था। भैया डिनर भी मिलेगा ना इसमें, और इसमें डिनर भी सर्व होता है। ये हमारे नमित भैया बुलंदशहर से, सूरज भाई जो लगातार साफ सफाई कर रहे हैं। और ये है हॉट केस एरिया जहाँ पर स्नैक्स, लंच या डिनर गर्म होता है। और ये अंकल जी बैठे हुए हैं, डिनर की तैयारी चल रही है। इधर देखिए ये हीटर है ना अंकल जी, ये
हाँ, ये कूलर है, पानी गर्म करने।
पानी गर्म करना। और फ्रिज किधर है?
फ्रिज ये रहा।
तो ये है फ्रिज। और ये अंकल जी आपका नाम?
हमारा दीप कुमार सोनी।
दीप कुमार अंकल जी का नाम है। पेंट्री का आप ही देखते हैं मैन। अब डिनर हमें कहाँ पे सर्व होगा?
डिनर इटावा के बाद।
कानपुर के बाद, इटावा के बाद। तो इटावा के बाद हमें डिनर सर्व होगा, वो दिल्ली से ही चढ़ता है क्या?
हाँ, दिल्ली से।
दिल्ली से ही चढ़ता है। और एक बार आप भी यार इस ट्रेन में ट्रैवल करो, बहुत टाइम से मैं कोशिश कर रहा था। तो अब मैं आ चुका हूँ वॉशरूम के अंदर। वॉशरूम में आप जैसे ही एंट्री करेंगे सामने आपको एक मिरर मिल जाएगा जो ठीक ठाक साफ है, हल्का हल्का देखिए आपको थोड़ा गंदा दिख रहा होगा। यहाँ पर एक लाइट लगाई गई है, लिक्विड है इसमें आ रहा है, बेसिन टैप पानी आ रहा है। यहाँ से आप शेविंग करना चाहें, शेविंग करने के लिए आपको यहाँ पर होल्डर मिल जाएगा। और वॉशरूम की कंडीशन ठीक ठाक है, ज़्यादा कुछ अच्छी नहीं है क्योंकि हल्की फुल्की स्मेल आ रही है। तो करेंटली टाइम हो रहा है 7:30 और हमारा डिनर हमको मिल चुका है। डिनर में क्या क्या मिला है, इसमें है ड्राई वेज सूखी सब्जी, इसमें राई दाल है, और इसमें हमको मिला है पनीर, और इसमें है राइस, चपाती, कर्ड, कटलरी, बर्तन मिला है भाई। इसके साथ यहाँ पर आपको ये है सॉल्ट, एक माउथ फ्रेशनर पास पास। इसके साथ यहाँ पर मिला एक हमें हैंड सैनिटाइज़र, टिशू, पिकल। तो दोस्तों ये है हमारा कंप्लीट डिनर। बाकी अभी हमारी क्रॉसिंग होने वाली है fastest train of Indian railway Vande Bharat. तो पहले उसकी क्रॉसिंग ले लेते हैं, उसके बाद हम अनबॉक्स करेंगे डिनर का, टेस्ट करके बताएंगे कैसा है डिनर। तो गाइस फाइनली ये है हमारा आज का डिनर। ये I think मेरे ख्याल से बटर पनीर है, और ये है दाल, और ये है उड़द की दाल, जीरा राइस, सूखी सब्जी और दो पराठे मिले हैं, बिल्कुल गर्म है। तो चलिए इसका टेस्ट करते हैं। पहले हम टेस्ट करते हैं दाल। सबसे पहले हम टेस्ट करते हैं पनीर का। फ्लैट 10 आउट ऑफ 9, बहुत टेस्टी है। दाल तो यार देखो आप, देखने में ही इतनी अच्छी लग रही है, तो टेस्ट तो अब आप समझ ही जाओ कि कैसा होगा। और ये तो यार ऑल टाइम हमेशा फेवरेट। तो चलिए, खाना काफ़ी अच्छा है, 10 आउट ऑफ 9 रेटिंग। दोस्तों फाइनली हमारा डिनर कंप्लीट हो चुका है। डिनर की अगर मैं टेस्ट की बात करूँ तो यार डिनर का टेस्ट बहुत ज़बरदस्त था, लाजवाब था। चाहे पनीर ले लीजिए, दाल ले लीजिए, सूखी सब्जी, और उसके साथ साथ पराठे भी भाई गर्म थे, बिल्कुल फ्रेश था। अगर देखा जाए तो ऐसे लग रहा था कि दोपहर में ये दिल्ली से ही बोर्ड हुआ था, पहले का बना हुआ नहीं था। और टेस्ट लाजवाब था। रेटिंग अगर क्लियर रेटिंग दूँ तो 10 आउट ऑफ 9 फ्लैट। और स्नैक्स के मुकाबले डिनर मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। स्नैक्स तो यार बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। 10 आउट ऑफ 5 स्नैक्स को, डिनर 10 आउट ऑफ 9। और अब से कुछ देर बाद हम लोग पहुंचने वाले हैं कानपुर जंक्शन, और फाइनली 4.5 घंटे बाद थोड़े मिलेगा बाहर की हवा खाने का मौका।
अब तो भागम भाग लो सामान दो।
तो दोस्तों दिल्ली से 440 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने के बाद हम आ चुके हैं इस ट्रेन के हॉल्ट नंबर 2 कानपुर सेंट्रल। और यहाँ हमारी ट्रेन अपने ऑन टाइम से 10 मिनट बिफोर I है। 5 मिनट का स्टॉप है, यानी कि ट्रेन रुकने वाली है 15 मिनट। और भाई 4.5 घंटे बाद बाहर आकर नेचुरल हवा खाकर जो सुकून मिल रहा है ना यार, इसको मैं शब्दों में तो बता ही नहीं सकता कि पहली बार यार मैं इतनी देर तक ट्रेन के अंदर बंद रहा हूँ। इससे पहले जो मुंबई तेजस की थी वो उसके स्टॉपेज ज़्यादा थे, इसके केवल 2 स्टॉप है, नॉन स्टॉप चलती है। तो यार कोच का एसी बंद हो गया तो पैसेंजर काफ़ी हल्ला काट रहे हैं। तो चलिए ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। बाकी डिपार्चर होने में थोड़ा टाइम बाकी है, ऑटोमेटिक डोर है तो चलते हैं अंदर, लेते हैं कानपुर सेंट्रल से डिपार्चर। तो गार्ड साहब की सीटी बज चुकी है, ऑटोमेटिक डोर हो चुके हैं बंद, यानी कि कानपुर सेंट्रल से हमारा होने वाला है डिपार्चर।
Platform number 1.
तो दिल्ली से 512 किलोमीटर का distance cover करने के बाद हम पहुंच चुके हैं IRCTC tejas express की डेस्टिनेशन लखनऊ जंक्शन।
Passengers are requested to take their respective
और यहां पर हमारी ट्रेन अपने ऑन टाइम से 15 मिनट डिले पहुंची है। और जर्नी एक्सपीरियंस यार बहुत ज़बरदस्त रहा। private train है तो जाहिर सी बात है जर्नी तो रहनी ही शानदार है। बस स्नैक्स ने, इवनिंग स्नैक्स ने थोड़ा डिसअपॉइंट किया, लेकिन डिनर भाई लाजवाब, एक नंबर, बहुत ज़बरदस्त डिनर था। और ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था फर्स्ट private train में। <laughs> सेकंड private train का एक्सपीरियंस इससे पहले ले लिया था। तो अगर आपको ये जर्नी और ये हमारे स्पेशल डे पर अगर आपको ये स्पेशल ट्रेन की जर्नी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि थोड़ा जल्दी में हूँ, एक और जर्नी यहाँ से आधे घंटे बाद शुरू होने वाली है। और भाई थोड़ा सा यार सपोर्ट दिखाओ यार, आप अगर सपोर्ट नहीं दिखाओगे तो ऐसा कैसे काम चलेगा। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, गुड नाइट।